हो गया है कंप्लीट आपका?
नहीं सर, होमवर्क तो नहीं हुआ है सर।
क्यों नहीं हुआ?
सर आपने कल कहा था ना कि होमवर्क करके नहीं आओगे तो कल मुर्गा बनाऊंगा, तो मैं तो सिर्फ मुर्गा खाने आया हूँ सर।
हाँ तो शट अप, होमवर्क क्यों नहीं किया?
वो एक्चुअली सर लाइट नहीं थी सर,
अरे तो मोमबत्ती जला लेते।
माचिस नहीं थी सर,
अब माचिस क्यों नहीं थी?
पूजा घर में रखा हुआ था सर।
तो वहां से ले आते।
<laughs> सर नहाया हुआ नहीं था सर।
अरे तो नहाया क्यों नहीं था?
सर पानी नहीं था सर,
अरे अब पानी क्यों नहीं था?
वो मोटर नहीं चल रहा था सर।
मोटर क्यों नहीं चल रहा था?
सर बताया तो सर, लाइट नहीं थी।
अबे चुप, कल अपने बाप को लेके आना। क्या करता है तुम्हारा बाप?
सर ट्रैफिक पुलिस है।
अच्छा तो बाप उधर चालान काट रहा है और तुम यहाँ हमारी काट रहे हो। अरे बचपन में कुछ पढ़े हो कि इस engineering college में ऐसे ही आ गए?
हाँ पढ़ाऊँ सर।
बताओ टेंस कितने प्रकार के होते हैं?
सर तीन प्रकार के सर, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर।
आप उदाहरण देकर बताइएगा।
<laughs> सर कल आपकी बेटी को देखा था, आज प्यार करता हूँ और कल भगा कर ले जाऊँगा।
Shut up! अरे किसी सवाल का तो जवाब दो।
सॉरी सर, आप पूछिए।
बताओ if two x plus four equal to eight then what is the value of x?
Sir वो जान थी मेरी सर, छोड़कर चली गई सर।
अरे ए बी सी डी वाला एक्स, तुम्हारी भूतपूर्व गर्लफ्रेंड नहीं।
Sorry sir.
चलो ठीक है, डिफाइन गर्लफ्रेंड.
अब जो है ही नहीं उसको क्या डिफाइन करूं।
Will you please stand up and say louder?
Sir girlfriend एक ऐसी प्राणी है जो हम जैसे सिंगल लड़कों के पास नहीं होती है। ये जीव बहुत खतरनाक होती है, ये बॉयफ्रेंड को कंगाल कर देती है। सर इनके कारण हमें अपने दोस्तों को त्यागना पड़ता है और इनके एक्स से हमें दुश्मनी भी मोलनी पड़ती है सर। जब ये हमारे पास नहीं होती है तो इन्हें पाना हमारा सरदर्द होता है सर, और जब ये हमारे पास होती है तब ये हमारी सरदर्द होती है sir.
Idiot. Anybody else?
हाँ बोलो।
Sir, girlfriend is made up of two word, girl and friend. Sir, this is the most important living thing a boy want. Sir, basically girlfriend is addition of problem, subtraction of money, multiplication of enemies and division of friends.
क्या बात है। <laughs> Thank you sir.
Sir मैंने भी तो वही बताया सर, आसान भाषा में।
आप मेरे से ज़्यादा जानते हो, यही डेफिनेशन सही है।
पर सर मेरा भी तो मतलब।
आउट।
ओ वाई?
आसान भाषा में बाहर निकलो। हाँ तो हम लोग कहाँ थे? होमवर्क हो गया है सबका? अब क्या हुआ, वापस क्यों आए हो?
सर कुछ भूल गया सर.
क्या?
Sir, the thing which comes in our life since our childhood, these things become thicker and thicker age by age. In our childhood, we used to sell it to buy son papdi. These things stop us from playing Free Fire and P U B G whole day because our parents want us to hold it in our hands more than any smartphone in our hands.
अरे कहना क्या चाहते हो?
Sir, किताबें सर।